हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कोहलबर्ग से बनने वाले सभी प्रकार के क्वेश्चनों की। जितने भी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बनते चले आ रहे हैं और बनने की उम्मीद है, उन सभी क्वेश्चनों को आज हम करने वाले हैं। तो आप लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए जितने लोग जुड़ चुके हैं, और सभी साथी मित्रों को जोड़ लीजिए। उसके बाद शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। जितने लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल पर, चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन आज का कौन सा है। क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। आपको बताना है कि कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है नैतिक यथार्थवाद, दूसरा है नैतिक दुविधा, तीसरा है सहयोग की नैतिकता और चौथा ऑप्शन है नैतिक तर्कणा। सभी को आंसर करना है क्वेश्चन नंबर वन का। इसी प्रकार के क्वेश्चन लगातार बनते चले आ रहे हैं एग्जाम में। दो से तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तो हर शिफ्ट में बन ही रहे हैं। हो सकता है कि तीन क्वेश्चन भी किसी ना किसी शिफ्ट में आपको देखने को मिल जाए कोहलबर्ग से संबंधित। तो इस क्लास को आप लगातार देखते रहिए और सेशन को शेयर करते चलिए। जितने लोग नए जुड़ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा नैतिक दुविधा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे डॉट डॉट चिंतन करते हैं। पहला ऑप्शन है संदर्भ के अनुसार, दूसरा है अलग आयु में अलग तरीके से, तीसरा है अलग चरणों में समान रूप से और चौथा है अभिभावकों द्वारा प्रदत्त निर्देशों के अनुसार। तो आपको बताना है कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे डॉट डॉट चिंतन करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो का सभी लोग आंसर कीजिए, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे अलग आयु में अलग तरीके से चिंतन करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट किया उनका सबका सही आंसर हो जाएगा। ये आगे देखते हैं क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है। पहला ऑप्शन है लेवल फोर, दूसरा है लेवल वन और तीसरा है लेवल टू, या फिर इनमें से कोई भी नहीं है। तो आपको बताना है लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है। क्वेश्चन नंबर तीन का सभी लोग आंसर कीजिए, इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो क्वेश्चन नंबर तीन का हो जाएगा option number B, level one जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका, लेवल वन। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। आपको बताना है कि कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार से कर सकता है। ऑप्शन है धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर, दूसरा है नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में शामिल करके, तीसरा है व्यवहार में स्पष्ट नियम बनाकर और चौथा ऑप्शन है कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर।
तो इसका सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर चार का। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार से कर सकता है? तो क्वेश्चन नंबर चार का हो जाएगा नैतिक मूल्यों पर आधारित चर्चाओं में शामिल करके, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा option number two. Option number two इसका सही आंसर हो जाएगा नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में शामिल करके। आगे देखते हैं क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के चरणों का अनुसरण करते हैं। ऑप्शन है व्यक्तिक और विनिमय, दूसरा है आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, तीसरा है अच्छे अंतः व्यक्तित्व संबंध और चौथा है सामाजिक अनुबंधन और व्यक्तिक अधिकार। तो सभी को आंसर करना है लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के चरणों का अनुसरण करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का सभी लोग आंसर कीजिए। जितने भी साथी लोग इस समय जुड़ चुके हैं सभी लोग सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए और जो लोग नए जुड़े हैं चैनल पर चैनल को Subscribe कर लीजिए। CTET और यूपी टेट की बेहतरीन तैयारी के लिए आपकी क्लासें यूपी टेट की कल से शुरू कर दी जाएंगी। हिंदी और ईवीएस की क्लासें लगातार आपको मिलती रहेंगी नियमित रूप से। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर पाँच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यानी कि आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, बिल्कुल सही आंसर है इसका, आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण। आगे देखते हैं क्वेश्चन है कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरह प्रवृत्त होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर कीजिए सभी लोग। ऑप्शन है पारिवारिक अपेक्षाएं, दूसरा है व्यक्तिगत मूल्य, तीसरा है व्यक्तिगत आवश्यकताएं तथा इच्छाएं और चौथा ऑप्शन है अंतर्निहित संभावित दंड। तो बताइए कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरह प्रवृत्त होगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, अंतर्निहित संभावित दंड इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन है बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सर्वाधिक उचित तरीका कौन सा है? आपको बताना है इनमें से बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सबसे उचित तरीका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन है प्रातःकालीन सभा में बच्चों को नैतिक उपदेश देना, दूसरा है विद्यार्थियों के सा विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना, तीसरा है शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, चौथा ऑप्शन है विद्यार्थियों को नैतिकता और अनैतिकता के बीच अंतर करना सिखाना। तो बताइए बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सर्वाधिक उचित तरीका कौन सा हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर सात का जो लोग कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी कौन सा हो जाएगा? शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है एक शिक्षिका अपनी कक्षा में कहती है कि सभी प्रकार के प्रदत्त कार्यों का निर्माण इस प्रकार किया गया है कि प्रत्येक विद्यार्थी अधिक प्रभावशाली ढंग से सीख सके।
अतः सभी विद्यार्थी बिना किसी अन्य की सहायता से अपना कार्य पूर्ण करें। वह कोहलबर्ग के किस नैतिक विकास के चरण की ओर संकेत दे रही है, आपको बताना है। ऑप्शन है पूर्व औपचारिक चरण वन यानी कि दंड परिवर्तन, दूसरा है पूर्व औपचारिक चरण टू व्यक्तिकता और विनिमय, तीसरा है औपचारिक चरण फोर कानून और व्यवस्था, और चौथा है परोपचारिक फाइव सामाजिक संविदा। तो आपको बताना है कि वह कोहलबर्ग के किस नैतिक विकास के चरण की ओर संकेत दे रही है। जो इसका सही आंसर है, सभी लोग आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? सी, यानी कि औपचारिक चरण फोर कानून और व्यवस्था। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी इसका किया है उनका सबका सही आंसर है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरण का लक्षण है? आपको बताना है इन ऑप्शनों में से कौन सा लक्षण कोहलबर्ग के नैतिक विकास का है। तो पहला है चरणों का परिवर्तनशील अनुक्रम, दूसरा है विभिन्न चरण अलग-अलग प्रयत्न है ना कि सामान्य प्रतिमान, तीसरा है सभी संस्कृतियों से संबद्ध चरणों की सार्वभौम श्रृंखला, और चौथा है विभिन्न चरण एक गैर पदानुक्रम रूप में आगे की ओर बढ़ते हैं। तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरण का लक्षण है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का सभी लोग आंसर करेंगे। सभी लोग आंसर कीजिए इसका, देखते हैं आप लोग क्या आंसर कर रहे हैं इसका। बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सभी संस्कृतियों से संबंध चरणों की सार्वभौम श्रृंखला, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। क्लास को पूरी देखना है आप लोगों को। पंद्रह क्वेश्चन हैं और यही पंद्रह क्वेश्चन लगातार घुमा घुमा के पूछे जा रहे हैं सारे एग्जाम में। दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में बन रहे हैं कोहलबर्ग से संबंधित। तो क्लास में बने रहिए और सेशन को शेयर करते चलिए साथ साथ में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है कोहलबर्ग के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना क्या है? आपको बताना है कोहलबर्ग के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना क्या है। पहला ऑप्शन है कोहलबर्ग के बिना किसी अनुभूति मलक आधार के सिद्धांत प्रस्तुत किया। कोहलबर्ग ने बिना किसी अनुभूति मलक आधार के सिद्धांत को प्रस्तुत किया। दूसरा है कोहलबर्ग ने प्रस्ताव किया कि नैतिक तार्किकता विकासात्मक है। और तीसरा है कोहलबर्ग ने पुरुषों एवं महिलाओं की नैतिक तार्किकता में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया। और चौथा ऑप्शन है कोहलबर्ग ने नैतिक विकास की स्पष्ट अवस्थाओं का उल्लेख नहीं किया। तो आपको बताना है कोहलबर्ग के सिद्धांत की इन ऑप्शनों में से एक प्रमुख आलोचना क्या है। तो क्वेश्चन नंबर दस का सभी लोग आंसर कीजिए। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर दस का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो इसका जो लोग ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं, यानी कि कोहलबर्ग ने पुरुषों एवं महिलाओं की नैतिक नैतिक तार्किकता में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया। तो ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने सेलेक्ट किया उनका सबका सही आंसर है।
आगे देखते हैं, क्वेश्चन है, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं, आपको बताना है कोहलबर्ग ने क्या प्रस्तुत किए हैं। ऑप्शन है नैतिक विकास के चरण, दूसरा है संज्ञानात्मक विकास के चरण, तीसरा है शारीरिक विकास के चरण और चौथा ऑप्शन है संवेगात्मक विकास के चरण। तो बताइए कोहलबर्ग ने इनमें से क्या प्रस्तुत किया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हो जाएगा। जो लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं सभी का सही आंसर है, क्या हो जाएगा? नैतिक विकास के चरण कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा नैतिक विकास के चरण। अगले क्वेश्चन पर चलते क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जा सकता है? ऑप्शन है, यह नाटक तारीख और कार्रवाई के बीच एक स्पष्ट संबंध स्थापित करता है। दूसरा है, उनके सिद्धांत के संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच एक सहयोग का समर्थन किया है। तीसरा ऑप्शन है, इस सिद्धांत में परीक्षण, इस सिद्धांत में विस्तृत परीक्षण प्रक्रियाएं हैं। और चौथा है, उनका विश्वास है कि बच्चे नैतिक दार्शनिक हैं। तो आपको बताना है कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जा सकता है। इसका सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर तेरह का। देखते हैं आप लोग इसका सही आंसर कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार से कर सकता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन, आपको बताना है कौन सा सही होगा। पहला है, कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर। दूसरा है, व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर। तीसरा है, धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर। और चौथा ऑप्शन है, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। तो आपको बताना है कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार से कर सकता है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किया जा सकता है। आप देखते हैं अगला क्वेश्चन, इसका ऑप्शन नंबर डी जो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है, आप यह मेरे लिए करें और मैं आपके लिए करूँगा। यह बच्चा प्रस्तुत करता है, आप यह मेरे लिए करें और मैं आपके लिए करूँगा। यह बच्चा कोहलबर्ग की नैतिक तर्कणा की किस अवस्था के अंतर्गत आएगा आएगा तो आपको बताना है। पहला ऑप्शन है सहायक क्या है? सहायक उद्देश्य अभिमुखीकरण। दूसरा ऑप्शन है दंड और आज्ञा पालन अभिमुखीकरण। तीसरा है अच्छा लड़का अच्छा लड़का अभिमुखीकरण। और चौथा ऑप्शन है सामाजिक अनुबंध अभिमुखीकरण। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सहयोग उद्देश्य अभिमुखीकरण। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है सहयोग उद्देश्य अभिमुखीकरण। तो साथियों ये थी हमारी आज की क्लास, जो कि आपके लिए CTET के एग्जाम के लिए जो कोहलबर्ग से संबंधित क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं, दो से तीन क्वेश्चन हर शिफ्ट में, उसके उससे संबंधित हमने आपके लिए बनाई है। अगर क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और जितने लोग आज सेशन में नए जुड़े हैं, पहली बार देख रहे हैं वीडियो को, सभी लोग अपनी टीचर्स की बेहतरीन तैयारी के लिए चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और सभी लोग एक बार सेशन को अपने सभी साथी मित्रों के पास में शेयर कर दीजिएगा। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाकी जितने साथी मित्र लोग इस समय देख रहे हैं सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और ढेर सारी बधाइयाँ। धन्यवाद, बाय बाय।